नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। पूर्णिमा और अमावस्या के दिन अगर आप रात में दीपक जलाते हैं तो इस दीपक का बहुत बड़ा महत्व होता है। एक दीपक जलाने से भी पूर्णिमा के दिन आपके जीवन की कई तरह की समस्याएं दूर हो जाती है। ऐसा मानते हैं कि पूर्णिमा के दिन मां लक्ष्मी इस पृथ्वी पर भ्रमण करती है और जिस घर में दीपक जलाए जाते हैं उस घर में मां लक्ष्मी का आशीर्वाद अवश्य ही मिलता है। बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे गुरुवारी पौष पूर्णिमा के दिन चुपचाप जला दे एक दीपक, इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। हिंदू धर्म में पूर्णिमा का बहुत बड़ा महत्व है। पूर्णिमा की तिथि चंद्रमा को प्रिय होती है और इस दिन चंद्रमा अपने पूर्ण आकार में होता है। हिंदू ग्रंथों में पौष पूर्णिमा के दिन दान, स्नान और सूर्यदेव को अर्घ देने का भी विशेष विशेष महत्व बताया गया है। इस दिन काशी, प्रयागराज और हरिद्वार में गंगा स्नान करना बेहद ही शुभ बताया जाता है। इस बार पौष पूर्णिमा का व्रत 28 जनवरी को मनाई जाएगी। इस बार पौष पूर्णिमा पर गुरु पुष्य नामक योग बन रहा है, जिससे इस दिन का महत्व और भी बढ़ जाता है। पौष मास की पूर्णिमा होने के कारण इसे पूसी पूर्णिमा भी कहा जाता है। बताया जाता है कि जिसने पूरे महीने दान न किया हो, अगर इस पूर्णिमा को दान करें तो उसको स्वर्ग में स्थान मिलता है। पौष पूर्णिमा के मौके पर ग्रह नक्षत्रों की ऐसी स्थिति बनती है कि चंद्र ग्रह प्राणदायिनी अमृतमयी किरणों का संचरण कर जल में प्राणदायी ऊर्जा समाहित करते हैं और इस दिन स्नान करने से, किसी नदी या सरोवर में स्नान करने से निरोगी काया समेत पुण्य फल भी प्राप्त होते हैं। पौष मास भगवान सूर्य नारायण को समर्पित होता है और पवित्र नदियों में स्नान किया जाता है। अगर पवित्र नदियों में स्नान नहीं कर पाते हैं तो घर में जल में गंगा जल डालकर भगवान विष्णु को स्मरण कर स्नान करें, इससे भी पुण्य की प्राप्ति होती है। पौष माह की पूर्णिमा के दिन मां भगवती ने अपने भक्तों की पुकार पर माता शाकंभरी देवी का अवतार लिया था, इसलिए इस पूर्णिमा को शाकंभरी पूर्णिमा भी कहते हैं और मां शाकंभरी जयंती भी मनाते हैं। इस दिन मां दुर्गा की पूजा करने का भी विशेष प्रावधान है।
पूर्णिमा के दिन आपको सबसे पहले स्नान करने के बाद, व्रत का संकल्प लेने के बाद भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करना चाहिए। विष्णु जी को भोग लगाकर आरती करें। मंत्रोच्चारण करते हुए भगवान सूर्य को अर्घ देना चाहिए। पूरे दिन श्री हरि का नाम का ध्यान लगाएं। रात को चंद्रमा निकलने के बाद धूप दीप से पूजा करें और चंद्रमा को अर्घ दें। ये एक समान तरह से आप पूजा कर सकते हैं। लेकिन इस बार जो पौष पूर्णिमा है, इस पर एक बहुत ही अद्भुत संयोग बन रहा है और इस संयोग में जब आप कोई खास उपाय करते हैं, कोई टोटके करते हैं, कोई प्रयोग करते हैं, तो उसका फल आपके जीवन में अनंत गुना मिलता है। मन, मस्तिष्क एवं जल तत्व को प्रवाहित करने वाला चंद्रमा अपनी राशि कर्क में रहने वाले हैं। इस दिन सूर्य और चंद्रमा आमने सामने रहेंगे, जिसकी वजह से समाप्तक योग बनेगा। इसके साथ ही इस दिन गुरु पुष्य और सर्वार्थ सिद्धि नामक योग भी बन रहे हैं। इस दिन प्रीति योग भी बन रहा है। पौष पूर्णिमा के दिन प्रातः काल में रवि योग भी बन रहा है। इन महायोग से इस दिन का महत्व अधिक बढ़ गया है। शुभ योग में इस दिन जप, तप और दान करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और मनोकामनाएं भी पूर्ण होती है। इस शुभ योग को कुछ खास चीज अवश्य ही करना चाहिए। इस शुभ योग में कुछ प्रयोग आपको अवश्य ही करना चाहिए। अगर आप ये प्रयोग करते हैं तो आपके जीवन में जो कामना है, मनोकामना है, धन की कमी है या जो भी आपकी इच्छा है, सारी इच्छा आप प्राप्त कर सकते हैं। इस दिन सुबह में पानी में थोड़ा गंगा जल और एक चुटकी हल्दी मिलाकर स्नान करना चाहिए। इससे हर काम में सफलता मिलेगी। बृहस्पति ग्रह की कृपा से शादी की रुकावट दूर होगी। इस दिन आपको एक छोटा सा प्रयोग करना चाहिए। करना क्या है, स्नान के बाद हल्दी में थोड़ा पानी या गंगा जल मिलाकर स्वास्तिक एक प्लेट पर बना लें। उस पर थोड़ा सा चने की दाल और गुड़ रखें। भगवान विष्णु को दक्षिणावर्ती शंख से जल अर्पित करें। अगर आपके पास दक्षिणावर्ती शंख है तो उससे आप जल अर्पित करें, नहीं तो पीले रंग का पुष्प अर्पित करें और हल्दी का टीका भी लगाएं। इसके बाद भगवान विष्णु का जो महामंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का एक सौ आठ बार जप करें। स्वास्तिक भगवान गणेश का प्रतीक माना जाता है और स्वास्तिक बनाकर भगवान विष्णु की पूजा करने से भगवान विष्णु अति प्रसन्न होते हैं। मंत्र जाप आप तुलसी की माला से या उंगली पर कर सकते हैं या मिश्री का एक सौ आठ दाना लेकर उससे भी मंत्र जाप कर सकते हैं। मंत्र जाप के बाद आपकी जो समस्या है, उसे दूर करने की प्रार्थना करें। जो मनोकामना है उसे भी बोलें। इसके बाद अपने कंठ और मस्तक पर हल्दी से तिलक करें। पूजा के बाद स्वास्तिक चने की दाल गुड़ को रोटी के साथ गाय को खिला दें। अगर आप गाय को नहीं खिला सकते हैं तो आप चने की दाल है उसको आप पक्षी को खिला दीजिए। जो स्वास्तिक है उसे पानी में घोल करके किसी वृक्ष के नीचे डाल दीजिए। ये आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। अगर आप ये प्रयोग करते हैं तो जीवन की जो इच्छा होती है, कामना होती है, निश्चित रूप से वो सारी इच्छा कामना आपके जीवन में पूर्ण होती है। इस दिन नदी या सरोवर में स्नान करने के बाद भगवान सूर्य को अर्घ देते हुए अगर आप 27 बार गायत्री मंत्र पढ़ते हैं तो आपकी व्यक्ति की साल भर आप स्वस्थ रहते हैं। जीवन में धन की कमी नहीं होती है, साल भर संपन्नता बनी रहती है, सूरज की भांति भाग चमकता रहता है और बुरे वक्त से आप आसानी से बाहर हो जाते हैं। इस दिन आम के पत्तों का बंधनवार मुख द्वार पर लगाने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। इस दिन घर के मुख द्वार पर गंगा जल या गौमूत्र का छिड़काव करने से मां लक्ष्मी बहुत आसानी से आपके घर की तरफ आकर्षित हो जाती है। इस दिन ऐसा मानते हैं कि विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ और आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना भी काफी फलदायी होता है। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करने से सरकारी नौकरी मिलने की संभावना बढ़ जाती है, मान सम्मान मिलता है, सरकारी काम आसानी से हो जाता है। इस दिन माता पिता का चरण स्पर्श करना चाहिए, इससे सौभाग्य की प्राप्ति होती है। अगर आपके जीवन में धन की कमी है तो इस दिन एक प्रयोग करें, निश्चित रूप से आपके जीवन से धन की कमी दूर हो जाएगी। शाम के समय में पूजा स्थान पर घी का एक दिया जलाएं, उसमें दो लौंग डाल दें और दो लौंग लाल कपड़े पर रखकर मां लक्ष्मी के सामने रख दें। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी का ध्यान करें, पूजा करें और लौंग को कपड़े में बांधकर धन रखने का स्थान पर रख दें। धन की मुश्किल दूर होगी, कर्ज भी समाप्त होगा। दीपक में जले लौंग को किसी वृक्ष के नीचे मिट्टी में दबा दें। अगर आप ये प्रयोग पूर्णिमा के दिन करते हैं तो निश्चित रूप से आपके जीवन में जो धन की कमी है, जो धन की मुश्किल है, वो दूर हो जाती है। अगर आप बहुत मुश्किल में हैं और मुश्किल से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं तो इस दिन पूर्णिमा के दिन हनुमान जी के सामने सरसों के तेल का एक चौमुखी दीपक पूजा स्थान पर जलाएं और दो लौंग उसमें डाल दीजिए। भगवान हनुमान से प्रार्थना करें कि आपके जीवन में जो मुश्किल है वो दूर हो। घर की सारी निगेटिविटी एनर्जी दूर हो जाती है। जितने तरह के नकारात्मक ऊर्जा है, सारे एनर्जी जो निगेटिव एनर्जी है वो घर से दूर हो जाती है और आपकी मुश्किल भी दूर हो जाती है। इस दिन घर के अंधेरे जगह पर दीपक लगाने से ऐसा मानते हैं कि दरिद्रता दूर होती है।
इस दिन पानी के पास जो पानी का स्रोत है, नदी हो, तालाब हो या आपके किचन का सिंक है, वहां भी एक दीपक अवश्य लगाना चाहिए। ऐसा करने से भी आपके जीवन से दरिद्रता दूर होती है। पूर्णिमा के दिन ऐसा मानते हैं कि अगर आप अपने घर के मुख्य द्वार को स्वच्छ रखते हैं तो आपके घर में मां लक्ष्मी बहुत आसानी से आकर्षित हो जाती है। अगर आप घर को, जो घर का मुख्य द्वार है, उसके सामने गोमूत्र का छिड़काव करते हैं, गंगा जल से छिड़काव करते हैं, अगर गंगा जल गोमूत्र ना हो तो पानी से भी छिड़काव करते हैं, और उसके बाद आटे का दो दीपक बना करके उसमें तिल का तेल या घी डालकर घर के मुख्य द्वार पर दोनों ओर थोड़ा चावल रखकर दीपक रखने से, दीपक लगाने से घर की सारी समस्याएं दूर होती है, मां लक्ष्मी भी आकर्षित होती है। जब आप दीपक जलाते हैं घर के दोनों ओर, तो दीपक का जो लौ है वो उत्तर की तरफ होना चाहिए और मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए थोड़ा हल्दी, कुमकुम, फूल भी इस दीपक के चारों तरफ छींट दें, चारों तरफ रख दें और मां लक्ष्मी का मन ही मन अपने घर पर आने के लिए उन्हें आमंत्रित करें, धन प्राप्ति की प्रार्थना करें। पूर्णिमा के दिन जिस घर के मुख्य द्वार पर दिया जले होते हैं उन पर मां लक्ष्मी का आशीर्वाद अवश्य होता है। वास्तु दोष भी दूर होता है और घर के अंदर सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बना रहता है। ग्रह दोष समाप्त होते हैं, बिगड़े काम बने लगते हैं और आपके जीवन में सुख समृद्धि निश्चित रूप से आने लगता है। जो आपने दीपक लगाया है उस दीपक को चावल सहित पक्षियों को डाल दें, पक्षी खा लेंगे, आपकी सारी समस्याएं भी दूर हो जाएगी। अगर आप इन उपाय का लाभ लेना चाहते हैं तो आपको कुछ चीजों का ध्यान पूर्णिमा के दिन अवश्य रखना चाहिए। पूर्णिमा के दिन सूर्य और चंद्र देवता की पूजा अवश्य करनी चाहिए। ऐसा करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। पौष पूर्णिमा के दिन अपने सामर्थ्य के अनुसार दान अवश्य करना चाहिए। शीत ऋतु होने के कारण इस दिन कंबल, गर्म कपड़े आदि ऊनी वस्त्रों का दान करना चाहिए। आपकी विशेष महत्वपूर्ण कामना पूर्ण होती है। इस दिन आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। तामसिक भोजन से दूर रहना चाहिए। किसी का दिल ना दुखाए, किसी को बड़ा बुरा भला आप ना बोलें, तभी जाकर आप, आप ये जो प्रयोग करते हैं इस प्रयोग का आपको फल की प्राप्ति होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ, सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें, फेसबुक पर फॉलो करें तथा आप इन उपाय को अवश्य करें। अगर आप ये करते हैं तो निश्चित रूप से आपके जीवन में धन का आगमन होता है और लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके ऊपर अवश्य रूप से बना रहता है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।